आज 26 जुलाई है और आज का दिन बहुत खास है आज के ही दिन कारगिल के युद्ध में हमारी सेना ने भारत की जीत का जंडा भरा है आप कल्पना कर सकते हैं उंचे पहड़ों पर बैठा हुआ दुश्मन और नीचे से लड़ रही हमारी सेना ने भारत की जीत पहड़ की उंचाई की नहीं भारत की सेनाओं के उंचे होंसले और सक्ची विर्ता की इतनी उंचाईयों पर विजय पाना मात्र गगन चुम्बी चोटियों को फते करना नहीं है ये देश की समूची शक्ती को दर्शाता है हमारी सेनाओं के शौरिका प्रतीक है युद्ध सरकारे नहीं लड़ते युद्ध पुरा देश लड़ता है सरकारे आती जाती रहती है लेकिन देश के लिए जो जीने और मरने की परवाह नहीं करते हैं वो अजर अमर होते हैं सैनिक आज के साथ भी आने वाली पीडी के लिए अपना जीवन बलिदान करते हैं हमारी आने वाली कल्प सुरक्षित रहे हैं उसलिए वो अपनी आज स्वाहा कर देता है सैनिक जिन्दगी और मौत में वैद नहीं उनके लिए तो करतब यही सब कुछ होता है कारगिल में विजय भारत के वीर बेटे बेटियों के अदम में साहस की जीत थी कारगिल में विजय भारत के संकल्पों की जीत थी कारगिल में विजय भारत के सामर्थ और संयम की जीत थी कारगिल में विजय भारत की मर्यादा और अनुशासन की जीत थी कारगिल में विजय प्रतेक देश्वासी की उम्मीदों और करतव्य परायनता की जीत थी साथियों कारगिल यूद्ध के समय अटल जी ने लाल के लिए से जो कहा था वो आज भी हम सभी के लिए बहुत प्रासंगी है अटल जी ने तब देश को गांधी जी के मंत्र की याद दिलाए थी उन्होंने कहा था कि यह जी कोई दिविदा हो कि तुम्हे क्या करना है तो तुम भारत के उस सबसे असहाई व्यक्त के बारे में सोचो और स्वयम से पूछो कि क्या तुम जो करने जा रहे हैं उससे उस व्यक्ति की भलाई होगी गांधी जी के इस विचार से आगे बढ़कर अटल जी ने कहा था कि करगिल युद्ध ने हमें एक दूसरा मंत्र दिया है करगिल ने हमें दूसरा मंत्र दिया है कोई महत्वपूर्ण रिल्ले लेने से पहले हम यह सोचें कि क्या हमारा यह कदम उस सैनिक के सम्मान के अनुरूप है जिसने उन दुर्गम पहाड़ियों में अपने प्राणों की आहुती दी थी अपना रक्त बहाकर जिनोंने सर्वस्व न्योचावर किया उन शहीदों को उनको जन्म देने वाली वीर माताओं को भी मैं नमन करता हूं देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर